गर्पती बप्पा मोर्या चली सुनते हैं गनेश जी भजन मंदिर के आसपास खेले गजानन हमसे ना बोले ब्रह्मा से बोले विष्णु से बोले लक्ष्मी के गोदी में खेले गजानन हमसे ना बोले मंदिर के आसपास खेले गजानन हमसे ना बोले रामों से बोले लक्ष्मन से बोले सीता के गोदी में खेले गजानन हमसे ना बोले मंदिर के आसपास खेले गजानन हमसे ना बोले शंकर से बोले शांतनु से बोले लक्ष्मन से बोले मंदिर के आसपास खेले गजानन हमसे ना बोले श्यामों से बोले बल रामों से बोले राधा के गोदी में खेले गजानन हमसे ना बोले राधा के गोदी में खेले गजानन हमसे ना बोले मंदिर के आसपास खेले गजानन हमसे ना बोले यहां तक पूरा भजन सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और अगर आप लोगों को मेरा यह भजन पसंद आता है तो प्लीज भजनों को लाइक करें जादे जादा शेयर करें और मेरे भजनों को धेर सारा प्यार दें और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और अपना धेर सारा प्यार मेरे भजनों पर बरसाते रहें गनपती जी का ये भजन आपको कैसा लगा प्लीज आप लोग कमेंट शेक्षन पर जरूर बताईएगा और ऐसे ही भजनों के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकत करते हैं रादे रादे जैस्त्रकृष्णा तो आज मैं आप लोग को एक गजनन की बहुत ही प्यारी सी कथा सुनाने जा रही हूं गनपती जी बहुत छोटे अवस्ता में एक चम्मच में दूद लेके पूरे गाउं में घूम रहे होते हैं वह चाह रहे होते हैं कि ये जो कर दो